जम्मू-कश्मीर के अनंतनाग में अमरनाथ यात्रियों पर हुए हमले के बाद से ही घाटी में सुरक्षा बलों ने कार्रवाई तेज कर दी है और इन सबके बीच सेना को बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। Badgam में हुए encounter में सुरक्षा बलों ने 3 आतंकवादियों को ढेर कर दिया है। यह encounter मंगलवार की शाम से शुरू हुआ और आज सुबह 4:30 बजे तक चला। जिस मकान के पास सुरक्षा बलों ने कार्रवाई की है वह पूरी तरह से ध्वस्त हो गया है। बताया जा रहा है कि अमरनाथ यात्रियों पर हुए हमले के बाद सुरक्षा बल तलाशी अभियान चला रहे थे। इस बीच उन्हें Badgam के रातपुग गांव में आतंकवादियों के छिपे होने की सूचना मिली, जिसके बाद सीआरपीएफ की 176वीं बटालियन, राष्ट्रीय राइफल्स और जम्मू-कश्मीर पुलिस ने संयुक्त कार्रवाई करते हुए इलाके की घेराबंदी कर दी। इस बीच रात करीब 8:30 बजे पहली फायरिंग हुई। इसके बाद दूसरी तरफ से भी फायरिंग शुरू हो गई। खबरों के मुताबिक मारे गए तीनों आतंकी हिजबुल मुजाहिदीन के हैं। इनके नाम जावेद, आकिब और दाऊद बताए जा रहे हैं। वहीं मारे गए आतंकवादियों के पास से भारी मात्रा में हथियार भी बरामद किए गए हैं। तो जम्मू-कश्मीर में सुरक्षा बलों को बड़ी सफलता हाथ लगी है। सुरक्षा बलों ने आतंकियों को माकूल जवाब देते हुए हिजबुल के 3 आतंकियों को ढेर कर दिया है। फिलहाल सेना का सर्च ऑपरेशन जारी है। देखते रहिए DB Live.